Hello everyone, welcome to Star IQ. Star IQ के वीडियो प्लेटफॉर्म पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मेरे प्यारे दोस्तों, आज 10 जून 2023 के Haryana Current Affair इस पर्टिकुलर वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं। माफ़ करिए, आज थोड़ा सा मैं लेट हूँ, थोड़ी तबीयत ख़राब है इस करके थोड़ा लेट बना पा रहा हूँ, पर कोई बात नहीं, आपके लिए कंटेंट ज़रूरी है तो आज आप थोड़ा सा लेट ही याद कर लीजिएगा चीज़ों को। 10 जून 2023 का हम लोग आज सेशन स्टार्ट करते हैं। और हाँ, आज 10 जून से मुझे जो CET Mains का एमसीक्यू बैच स्टार्ट करना था, वो भी मैं अपनी तबीयत ख़राब के चलते हुए, डियर अगर आप लोग उस बैच में एनरोल्ड हैं तो बता देता हूँ, वो मैं आगे 13 जून से स्टार्ट कर रहा हूँ, दो या तीन दिन के गैप के बाद में, ठीक है ना। और हाँ, अगर आप कोई एनरोल नहीं हुए हैं तो आप एनरोल हो सकते हैं। CET Mains का जो थ्योरी बैच है ना, वो आज ही की डेट में कंप्लीट हो जाएगा। उसमें दो वीडियो बाकी हैं और वो आज ही की डेट में कंप्लीट हो जाएगा। और अगला जो आपका CET Mains के लिए टॉप 1100 एमसीक्यू का जो मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन होंगे, उसके अंदर हरियाणा जीके का भी, उसके अंदर आपके इकोनॉमिक्स का भी, उसके अंदर इंश्योरेंस का भी, रूरल मार्केटिंग, कंप्यूटर, इन सभी के जो मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन हैं जो बन सकते हैं सारे सवाल, उनका एक टोटल 1100 क्वेश्चनों का एक एमसीक्यू बैच होगा और वो आपका 13 जून से स्टार्ट होगा। अगर आपने नहीं एनरोल किया तो आप कर सकते हैं उसे एनरोल। आज उस पर स्टार टेन का कोड भी लग रहा है। वैसे water bodies first census report के अनुसार हरियाणा में कितने जल स्रोत है, तो इस सवाल को मैंने कल पूछा था और इसका ठीक आंसर रहेगा चौदह हज़ार आठ सौ अट्ठानवे, ठीक है। और आपके लिए एक और न्यूज़ भी है कि आप सबको पता है कि प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना, ये क्या है, इसके तहत टोटल छः हज़ार रुपये साल के आते हैं हमारे बैंक अकाउंट के अंदर, और छः हज़ार में टोटल तीन किस्तें आती हैं, दो दो हज़ार रुपये की जो है ना वो तीन किस्तें आती हैं। अच्छा, दो दो हज़ार की तीन किस्तें आती हैं तो ठीक है, अब तक तेरह किस्तें जा चुकी है। इन्होंने एक नोटिफाई नोटिफिकेशन जारी किया है कि पीएम किसान सम्मान निधि योजना के लिए ई के वाई सी करवाना है अब, और ये ई के वाई सी चौदहवीं किस्त के लिए करवाना है तीन तरीकों से। पहला तरीका है कि आप के गांव में जो इंडिया पोस्ट पेमेंट का कैंप है वहां पे जाके भी, या P M Kisan dot G O V dot in की वेबसाइट पे जाके भी, या गूगल प्ले स्टोर पर जो पीएम किसान गोल एप्लीकेशन से जो फेस ऑथेंटिकेशन करके भी, ये तीन तरीके हो सकते हैं जिससे आप ई के वाई सी कर सकते हैं। पंद्रह जून 2023 तक जो है ना ये ई के वाई सी कंप्लीट करें, जिससे आपके खाते में चौदहवीं किस्त आ सकेगी। तो ये पेपर के लिए नहीं, ये वैसे ज़रूरी है। अगर आपके खाते में ये किस्तें आती हैं दो दो हज़ार रुपये की, तो आप ऐसा काम कर सकते हैं। मुझे लगता है ये सबसे इजी है गूगल प्ले स्टोर वाला, ठीक है ना। या इसके अलावा आपको जो ठीक लगे पीएम किसान गोल एप्लीकेशन डाउनलोड करना है बस आप लोगों को।
चलिए आगे जाते हैं हम लोग और अगला हमारा आज का पहला करंट अफेयर क्या है कि हाल ही में किस राज्य की सरकार ने नागरिकों को ऑनलाइन माध्यम से ड्राइविंग लाइसेंस एवं वाहन रजिस्ट्रेशन की सुविधा उपलब्ध करवाने की पहल की है। तो अपने ही राज्य ने ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के लिए The recently government of which state has taken the initiative to provide the facilities of driving license and vehicles registration to the citizen through online medium. तो ये हमारा हरियाणा स्टेट ही है जिसने ऐसा किया है। ऑप्शन नंबर ए इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का बिल्कुल ठीक रहेगा। हरियाणा सरकार में मिल रही है ड्राइविंग लाइसेंस एवं वाहन रजिस्ट्रेशन की ऑनलाइन सुविधा। 22 अलग अलग तरह की सुविधाओं का जो है ना हरियाणा में लाभ मिल रहा है। लर्नर लाइसेंस बनवाना हो, ड्राइविंग लाइसेंस बनवाना हो, कंडक्टर लाइसेंस बनवाना हो, ड्राइविंग स्कूल से रिलेटेड है या ड्राइविंग स्कूल आपने लाइसेंस बनवाना तो उसका स्टेटस जानना हो, इन सभी के लिए जो है ना वाहन dot Parivahan dot G O V dot in या वाहन सर्विसेज या Sarathi dot Parivahan dot dot G O V dot in पे विजिट करके सारी जानकारी ले सकते हैं। अच्छा इनिशिएटिव है क्योंकि आजकल आप खुद ही देखिएगा सारा काम ऑनलाइन हो चुका है। जैसे मैं इस पिछले सवाल में कह रहा हूँ आप लोगों को ई के वाई सी करवानी है अपने गांव में जाके, ये थोड़ा टफ है, लेकिन इनको ये स्टार्ट करना भी ज़रूरी था क्योंकि जो लोग पढ़े लिखे नहीं हैं या कम पढ़े लिखे हैं, गांव के लोग बेचारे थोड़े कम ही पढ़े लिखे मिलते हैं, या हमारे मान लेते हैं कि दादा है या हो सकता है पापा भी हो इसमें, तो उनको हो सकता है ये एप्लीकेशन वाला या वेबसाइट वाला फंडा समझ में ही ना आए, तो उनके लिए तो खैर ये है। बाकी जो है ना आजकल का यूथ जो धीरे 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 ग्रो कर रहा है, आजकल खैर धीरे धीरे सभी सभी इसमें थोड़ा जानकार हो ही गए हैं। व्हाट्सअप और फेसबुक जैसी यूनिवर्सिटियों में आजकल पढ़ के लोग <laughs> ठीक है हर चीज़ के बारे में जानकारी ले ही चुके हैं। तो ए ऑप्शन इस सवाल का ठीक है और सिंपल सा सवाल है, ऐसा करने वाला अपना राज्य ही भारत का पहला राज्य है। हाल ही में मुख्यमंत्री जी ने कहां पर हरियाणा निवास में प्रदेश के सभी विभागों के द्वारा तैयार की गई द्विवार्षिक एकीकृत जल संसाधन कार्य योजना 2023-25 का अनावरण किया है। मैंने अपने कल के सेशन में पढ़ाया था कि ये 9 जून को अनावरण किया जाएगा और ये अनावरण किया गया है अभी हाल ही में चंडीगढ़ से, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इस सवाल का बिल्कुल ठीक रहेगा। अमृत जल क्रांति के तहत ऐसा किया गया है और यह एक्शन प्लान राज्य के जितने भी वाटर रिसोर्सेज है उनको बेसिकली समकेतित समेकित करके भूजल स्तर को स्थिर करने के लिए, मतलब जितने भी वाटर रिसोर्सेज है उनके लिए ही है, और ग्राउंड वाटर लेवल को एक फिक्स करने का सीधा सीधा योजना है इसके अंदर। एक तो बात है ये याद रखना, मतलब आप ये कहोगे कि सर ये जल नीति है क्या, हम कोशिश करेंगे जल संरक्षण, ठीक है ना। जल संरक्षण का मतलब आप समझते होंगे कि हम लोग पानी को जहाँ पे भी वेस्टेज हो रही है उसको बचाएंगे। इसके लिए हरियाणा ऑलरेडी कई सारे प्लान तैयार कर चुका है, जिसमें से 2020 वाली योजना आपको बहुत ढंग से याद है, मेरा पानी मेरी विरासत योजना। इसके अलावा आप लोगों को जल संरक्षण नीति भी याद होगी, 2021 के अंदर स्टार्ट की गई थी ये जल संरक्षण जल संरक्षण और इन दोनों की ब्रांड एम्बेसडर मनिका शोकंद को रख रखा है।
इसके अलावा जो है ना आप लोगों को पानी के बचाने के लिए हरियाणा ने वैसे भी पानी के मामले में अच्छा काम किया, जैसे जल हर घर में नल द्वारा जल, तो हर घर में नल द्वारा जल में भी हरियाणा राज्य थर्ड नंबर पे आया जिसने 100% ये काम पूरा किया। और और इसके अलावा जो है ना ग्राउंड वाटर लेवल को बचाने के लिए हम लोगों ने धान से मशीनों से सीधी बिजाई करना स्टार्ट कर दिया और उसके चार हज़ार रुपये प्रति एकड़ हरियाणा सरकार दे रही है ताकि आ, कम से कम पानी लग पाए। तो ये भी एक अच्छा इनिशिएटिव है। अच्छा, ये चंडीगढ़ से स्टार्ट किया है ना, आइए थोड़ा चंडीगढ़ के बारे में जानते हैं। वैसे भी चंडीगढ़ पुलिस का एग्ज़ाम आने वाला है तो आप लोग और अच्छे से प्रिपेयर कर पाएंगे, आपके लिए शायद ये वीडियो हेल्पफुल हो जाए। एक तो सवाल चंडीगढ़ का जो आपसे पूछा जा सकता है ना, चंडीगढ़ के अंदर फर्नीचर और होम डेकोर मार्केट बहुत ही फेमस है। मतलब फर्नीचर का मतलब तो आप लोग जानते होंगे ना, जो घर के अंदर लकड़ी का जो सारा सामान होता है उसको आप लोग फर्नीचर के नाम से जाना करते हो। मतलब लकड़ी के जो भी बेड वगैरह बने हुए हैं, शोकेस बने हुए हैं, उनको फर्नीचर के कहेंगे। या होम डेकोर, होम डेकोर का मतलब क्या होता है? होम डेकोर का मतलब जो घर की साज सजावट के अंदर यूज़ किया जाता है सामान, ये वाला। इसकी मार्केट चंडीगढ़ के अंदर कहाँ मिलेगी? इसकी मार्केट सेक्टर 22 के अंदर है। अच्छा सर, इसके अलावा आपसे एक सवाल पूछा जा सकता है कि इंटरनेशनल जो आपका डोल म्यूजियम है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है। International doll museum, international doll museum जो है ना ये कहाँ पे है? इंटरनेशनल डोल म्यूजियम पड़ता है जी चंडीगढ़ के अंदर ही है ये। लेकिन ये फेमस बताऊं किसके लिए है? फेमस है इसके अंदर ना लगभग 25 से ज़्यादा देश, एग्जैक्ट अगर मैं कहूं यहाँ पे तो 29 देशों की 300 से ज़्यादा डोल जो है ना यहाँ पे रखी हुई है। बस मनोरंजन के लिए है ये डोल म्यूजियम, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है। इसको सेटअप किया गया था 1985 के अंदर, ये चंडीगढ़ के अंदर सेक्टर 23 बी के अंदर पड़ता है, ये याद रखना आप लोग, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा चंडीगढ़ के अंदर भी हाल ही में एक विरासत स्थल भी खोला गया था, मैंने ही करंट अफेयर में पढ़ाया था आप लोगों को विरासत स्थल। और ये विरासत स्थल खोला गया था राजनाथ सिंह जी के द्वारा, इंडियन एयरफोर्स का है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये बल्कि भारत का पहला है। अच्छा, चंडीगढ़ के अंदर एक इंप्रेसिव मॉन्यूमेंट आर्किटेक्चर कौन सा हो सकता है? रिलीजियस मॉन्यूमेंट कह सकते हो आप लोग। तो यहाँ पे एक चर्च बड़ी फेमस है और इस चर्च का नाम आप लोग को याद रहना चाहिए, Christ the King. Christ the King, Christ the King नाम की एक चर्च है यहाँ पे, पूरा नाम इसका क्राइस्ट द किंग कैथेड्रल है। यहाँ का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिलीजियस मॉन्यूमेंट है और ये चर्च पड़ती है सेक्टर 19 के अंदर पड़ती है चंडीगढ़ के अंदर। अच्छा, चंडीगढ़ के अंदर एक चिड़ियाघर भी तो है, अगर आप लोग कभी घूमने गए होंगे, छतबीर, छतबीर जू के नाम से बहुत फेमस है ये, ठीक है। छतबीर जू अगर आपसे पूछ ले कहाँ पे है, चंडीगढ़ के अंदर है। ये किस किस के लिए फेमस है ये? ये आपका टाइगर और लायन दोनों के लिए है, ठीक है ना। ये टाइगर और लायन दोनों के लिए, मतलब बाघ और शेर दोनों के लिए फेमस है ये। अच्छा, इसके अलावा जो है ना चंडीगढ़ के अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट गार्डन है जिसको आप लोग रोज़ गार्डन कहते हो, ठीक है ना, जहाँ पे हर साल एक गुलाब के फूलों का मेला लगता है। एक नो नेकचंद जी के द्वारा बनाया गया रॉक गार्डन भी तो है, वेस्ट मटेरियल से तैयार किया गया है, तो वो भी बहुत ज़्यादा फेमस है।
चंडीगढ़ पूरे को बसाने वाले पर्सन का नाम भी आप लोगों को याद होगा, क्या नाम है इनका? ली कार्बुजियर, ठीक है ना, ली कार्बुजियर है, तो ये भी याद रखना आप लोग। अच्छा सर, इसके अलावा चंडीगढ़ के अंदर जो है ना पंजाब यूनिवर्सिटी है जो कि बहुत फेमस है। अब ये पंजाब यूनिवर्सिटी जो है ना कौन से सेक्टर में है? ये सेक्टर 14 के अंदर है, ये याद रखना आप लोग, ठीक है ना, सेक्टर 14 के अंदर है और काफ़ी फेमस यूनिवर्सिटी है। हरियाणा भी खैर इसकी डिमांड कर रहा है फिलहाल के लिए। चंडीगढ़ के अंदर शॉपिंग हब किसे कहते हैं, अगर आपसे ये पूछ लिया जाए, ठीक है ना, शॉपिंग हब, तो शॉपिंग हब कहते हैं सेक्टर 17 को। सेक्टर 17 की मार्केट, खैर चंडीगढ़ का कोई निवासी है या कोई गया होगा तो पता ही होगा कितनी ज़्यादा फेमस है ये। इसके अलावा चंडीगढ़ के अंदर ना एक ऐसी आपकी आर्ट गैलरी है जिसके अंदर ना इतिहास की या वर्तमान समय की या समकालीन टाइम की हर चीज़ों को सजा के रख रखा है। यहाँ पे गवर्नमेंट म्यूजियम है चंडीगढ़ के अंदर वो, ठीक है ना, government museum and art and gallery है। यहाँ पे जो ना इतिहास की जो भी आधुनिक चीज़ें हैं, समकालीन चीज़ें हैं, प्राचीन चीज़ें हैं, भारतीय आर्ट है, उन सबको जो है ना यहाँ पे सजा के रख रखा है, तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये भी। अच्छा, चंडीगढ़ में कभी तुम गए हो और आपने ना एक ओपन हैंड मॉन्यूमेंट देखा होगा, ठीक है ना, ओपन हैंड मॉन्यूमेंट कभी देखा होगा चंडीगढ़ के अंदर आपने। और ये ओपन हैंड मॉन्यूमेंट जो है ना ये किसका प्रतीक है पूछा जाए तो ये शांति का प्रतीक है, ये याद रखना आप लोग, ठीक है। चलिए आगे जाते हैं हम लोग और अगला जो हमारा सवाल बन सकता है वो कौन सा है अगला सवाल। अच्छा, ये क्वेश्चन तो नहीं बनाया लेकिन सीधा आपको बता देता हूँ। अंबाला के अंदर ना डोर टू डोर कर्मचारियों पर नजर रखने के लिए गली मोहल्ले में हरे रंग की एक चिप लगाई जा रही है जो रेडियो फ्रिक्वेंसी सिस्टम RFID से लैस होगी। ये चिप नगर परिषद कार्यालय में बनाए गए कंट्रोल रूम से जुड़ी होगी और इसके माध्यम से जो नगर पालिका अधिकारी हैं इनको ये जानकारी मिलेगी कि डोर टू डोर कर्मचारी है वो यहाँ पे काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ऐसी चिप पंचकुला के अंदर ना घरों के ऊपर भी लगाई गई है ताकि घरों के आगे से गाड़ियां कचरा उठा रही है कि नहीं उठा रही है, तो साफ सफाई को रखने के लिए ही ऐसा तैयार किया जा रहा है। ये चिप में 30 से 40 घरों को कवर किया जाएगा, मतलब ऐसे ना एक एक घर छोड़ के एक या हर घरों के ऊपर एक चिप लगेगी गली मोहल्ले में, ताकि ये कूड़ा करकट उठाते हैं कि नहीं उठाते हैं, ताकि प्रॉपर साफ सफाई की लोकेशन इनको मिलती रहे। हाल ही में हरियाणा कौशल विकास एवं औद्योगिक प्रशिक्षण विभाग की ओर से किस जिले के राजकीय महिला आईटीआई ने में ड्रोन टेक्नीशियन कोर्स की शुरुआत कर दी है? तो ड्रोन टेक्नीशियन की शुरुआत अभी हाल ही में जो है ना वो की गई है। किसके अंदर की गई है? ये की गई है जी करनाल जिले के अंदर। अच्छा, नो डाउट आपको वैसे भी पता ही था कि इस सवाल का जो आंसर होगा ना आपका वो करनाल ही होगा। क्यों होगा जी इस सवाल का आंसर करनाल? उसकी वजह यही है कि करनाल के अंदर ही भारत का पहला ड्रोन टेस्टिंग सेंटर है ना वो स्टार्ट किया गया है। तो इसी करके आप लोगों को आंसर जो है ना वो करनाल ही आपको याद रहना चाहिए। अच्छा, पहली महिला कौन बनी है? याद है ना आप लोगों को, जो ड्रोन पायलट बनी है, हरियाणा के झज्जर की रहने वाली है, निशा सोलंकी उनका नाम है। ज़रूर उनको याद रखना आप लोग, निशा सोलंकी को, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा जो है ना आप लोगों से सवाल ये भी पूछा जा सकता है क्या कि करनाल जो है ना, करनाल के बारे में चलो बाद में बात करते हैं, पर पहले ये है कि हरियाणा में युवाओं को तकनीक के क्षेत्र में आगे बढ़ाने के लिए हरियाणा सरकार प्रयास कर रही है। हरियाणा की बेटियों को ड्रोन उड़ाने और बनाने के लिए तैयार किया जाएगा। हरियाणा कौशल विकास एवं औद्योगिक प्रशिक्षण विभाग की ओर से करनाल राजकीय महिला आईटीआई में ड्रोन टेक्नीशियन कोर्स है, इसको स्टार्ट किया जा रहा है। ड्रोन टेक्नीशियन कोर्स है, इसको स्टार्ट किया जाएगा और इसी सेशन से जो है ना, इसी सेशन से मतलब स्टूडेंट्स को जो है ना इसके अंदर दाखिला दिया जाएगा, ये याद रखना। और करनाल के अंदर जो आईटीआई है इसमें नए कोर्स में कुल 24 सीटें जो है ना रहने वाली है और तीन लाख रुपए से कम पारिवारिक आय वाली छात्रा को पच्चीस सौ रुपये प्रोत्साहन राशि भी दी जाएगी इस कोर्स के अंदर एंट्री लेने पर। अच्छा, एक बात है हमारे पास में यहाँ पे कि आईटीआई टोटल कितनी है। तो देखो टोटल आईटीआई हरियाणा के अंदर अगर मैं गवर्नमेंट आईटीआई की बात करता हूँ ना तो वो आपकी है एक सौ बानवे, ठीक है। और जो प्राइवेट आईटीआई है ना हरियाणा के अंदर वो है दो सौ पच्चीस। मैंने एक सीरीज स्टार्ट की है छोटी छोटी क्लिप देने की, अंडर टेन मिनट की छोटी छोटी क्लिप देने की, जिसमें इंपॉर्टेंट डेटा हरियाणा का मैं करवा रहा हूँ। तो आप उस क्लिप को अगर पसंद करते हैं तो मुझे फीडबैक ज़रूर दीजिएगा और के साथ साथ अपना याद भी करिएगा, लिखिएगा भी, क्योंकि उसमें मैं क्या करता हूँ, एक तो होती है लंबी वीडियो होती है, कई बार आजकल ज़माना चल रहा हुआ है कि सर शॉर्ट वीडियो में जल्दी याद कर पाते हैं हम लोग, तो इसी करके मैं शॉर्ट वीडियो में मतलब कई सारे जो है ना आपको कंसेप्ट सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। खैर, तो ये तो बात आपको पता हुई। अच्छा, हरियाणा के अंदर जो है ना, अगर मैं कहूँ कि सिविल डिस्पेंसरी कितनी है, तो हरियाणा में सिविल डिस्पेंसरी टोटल तेईस है। सिविल हॉस्पिटल कितने हैं, हर जिले के अंदर एक है, तो मतलब टोटल कितने हो गए आपके, बाईस हो गए, ऐसे याद कर सकते हो आप लोग, ठीक है। अच्छा, हरियाणा के अंदर जो है ना बस डिपो कितने हैं, हरियाणा में बस डिपो आपको याद रहना चाहिए कितना है, चौबीस है। हरियाणा में सब जो डिपो है ना, सब बस डिपो है वो कितने हैं, वो टोटल है तेरह है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला जो सवाल हमारे पास में आता है, और करनाल के अंदर एक सीट रिजर्व है, वो है नीलोखेड़ी वाली, ठीक है। हरियाणा में एक लाख जनसंख्या पर कितने टीबी के मरीज मिले हैं, तो हरियाणा के अंदर एक लाख जनसंख्या पे टीबी के मरीज कितने मिले हैं, आप सोच के देखिएगा कितने मिले होंगे। तो इस सवाल का जो ठीक आंसर है वो है दो सौ पैंसठ, ए वाला ऑप्शन इस सवाल का बिल्कुल ठीक है। हरियाणा में एक लाख जनसंख्या पर टीबी के दो सौ पैंसठ मरीज मिले हैं, जबकि करनाल में टीबी के प्रथम फेज के सर्वे में दो सौ बत्तीस मरीज मिले हैं। और टीम ने सतासठ हज़ार तीन सौ चौरानवे घरों में रहने वाले तीन लाख बयालीस हज़ार आठ सौ साठ लोगों की जांच की और इसके तहत जो है ना ये टारगेट रखा गया है कि 2025 तक टीबी को हम लोग फ्री कर देंगे। वैसे तो आपको पता ही है भारत भी यही अभियान चला के बैठा है, टीबी मुक्त भारत अभियान। हरियाणा ने भी यही अभियान चलाया है, ठीक है ना, कि एक लाख जनसंख्या के टीबी के दो सौ पैंसठ मरीज मिल रहे हैं, तो कोशिश कर सकते हैं कि इसको और कम लाया जा सके। तो 2025 तक अभियान के तहत एक लाख पर 10 मरीज तक लाने का लक्ष्य रखा है। तो मतलब आप समझ रहे हो कि ये ऑलमोस्ट ख़त्म ही हो जाएगा ये, ठीक है।
दो हज़ार उन्नीस, सॉरी, दो सौ उन्नीस सामान्य और तेरह जो है ना एम डी आर यानी बहु दवा प्रतिरोधी केस सामने आए हैं, जो कई सारी दवाई उनको लेना पड़ रहा है। यानी आंकड़ा जीरो पॉइंट जीरो सात परसेंटेज है। फिलहाल हरियाणा में आंकड़ा जीरो पॉइंट दो सात का चल रहा है, मतलब हरियाणा में परसेंटेज के हिसाब से जीरो पॉइंट दो सात का चल रहा है। टीबी होता किस वजह से है? माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस की वजह से होता है। ये बैक्टीरियल डिजीज है, ये याद रखना आप लोग, बैक्टीरिया से होने वाला एक रोग है। टीबी के लक्षण क्या हो सकते हैं? टीबी के लक्षण यही हो सकते हैं कि खांसी बहुत ज़्यादा आएगी, शाम के समय बुखार आएगा, छाती में दर्द होगा, बलगम में खून आने लग जाएगा, गर्दन या बगल में गांठें होने लग जाएगी, भूख न लगना, वजन कम होना और शरीर में हमेशा थकावट ही रहना, मतलब जितना मान लेते हैं कि आप बोल पाते हो या चल पाते हो तो वो भी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा, ठीक है ना। सो ये कुछ लक्षण होते हैं इसके, ठीक है ना, टीबी के। और हरियाणा में वैसे पता है मुख्यमंत्री जी ने एक टीबी निक्षेप अभियान भी स्टार्ट किया था कि जैसे कि फॉर एग्जांपल आप अगर सक्षम हैं और किसी मरीज को गोद ले सकते हो, आप गोद लेना इन द सेंस कि किसी एक मरीज की एक महीने की दवाई आप दे सकते हो, ठीक है। तो ये अभियान है, दीपा मलिक ने इस अभियान को ज्वाइन किया था और कुछ मरीजों को गोद लिया था, मुख्यमंत्री जी ने भी ऐसा किया था। आपके लिए क्वेश्चन छोड़ के जा रहा हूं कि हाल ही में पिछले एक साल में हरियाणा में कैश निकासी में कितने परसेंटेज की ग्रोथ देखी गई है, बताना विस्तार से इसके बारे में आप लोग। हरियाणा ग्रुप डी का बैच है वो स्टार्ट हो चुका है, आज 10 जून है, रात के 12 बजे तक सभी बैचेस पर डिस्काउंट रहेगा, आप ले सकते हैं अगर चाहें तो, CET Mains का हो चाहे ग्रुप डी का बैच हो, ठीक है। चलिए शुक्रिया जी एंड राधे राधे।